देश के किसी भी गली मोहल्ले में जाना हो, पता ना मालूम हो तो चिंता की कोई बात नहीं, क्योंकि google बाबा है ना आपके साथ। अब निकले तो google बाबा के सहारे, लेकिन उन्होंने ऐसी जगह लाकर पटक दिया कि आगे रास्ता बंद और फिर उतर आए देसी तरीके पर। पता पूछ पूछ कर बड़ी मुश्किल में पहुंचे। इस परेशानी से आप भी अक्सर दो चार होते होंगे, लेकिन ये दिन भी जल्दी ही लदने वाले हैं, क्योंकि भारत तैयार कर रहा है google map का भी बाप। इस प्रोजेक्ट के लिए देश भर में इन दिनों बड़े स्तर पर ड्रोन आधारित डिजिटल मैपिंग चल रही है। भारत के शहरों की हर गली नुक्कड़ की सही और वास्तविक इमेजिंग पर तेजी से काम हो रहा है। कर्नाटक, हरियाणा, महाराष्ट्र और गंगा बेसिन में ये काम शुरू हो चुका है। सर्वे ऑफ India इस प्रोजेक्ट पर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की मदद से काम कर रहा है। इसके अलावा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India और फॉरेस्ट सर्वे ऑफ India से भी सहायता ली जा रही है। सर्वे ऑफ India ने इसके लिए पूरे देश में हर बीस किलोमीटर की दूरी पर रेफरेंस पॉइंट बनाए हैं, जिसे कंटिन्यूअसली ऑपरेटेड रेफरेंस स्टेशन यानी C O R S network कहते हैं। इससे थ्री डी पोजीशनिंग मिलेगी और एक्यूरेसी दस गुना से भी ज्यादा होगी। ये काम बेहद एडवांस तकनीक से किया जा रहा है, फिर भी पांच साल पहले बताए गए बजट से दस गुना कम लागत पर हो रहा है। ऐसी डिजिटल मैपिंग भारत में पहली बार की जा रही है। ये भारत का अपना ऐसा डिजिटल map होगा जिसका रिजोल्यूशन google map से कहीं बेहतर होगा और ये बेहद ही सटीक होगा। ये स्वदेशी gps दो हज़ार चौबीस तक उपलब्ध हो जाएगा। तो आप भी तैयार हो जाइए, भारत में ही बन रहे google map के भी बाप के स्वागत के लिए।